अगर आप MIUI यूज़र हैं तो आपने floating windows को ज़रूर यूज़ किया होगा, लेकिन ये फीचर कस्टम रोम इंस्टॉल करने के बाद आपको नहीं मिलता। आज हम देखेंगे कि आप कौन से भी रूटेड डिवाइस में floating windows को कैसे इनेबल कर सकते हैं। इनफैक्ट आप अपने वन प्लस रियलमी और भी डिवाइसेस में इंस्टॉल कर सकते हैं। चैनल पर अगर पहला विजिट है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को एंड तक देखना, आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड में बता दूँ कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। MIUI floating windows explore करने से पहले थोड़ी इन्फॉर्मेशन ले लेंगे। floating windows एक पावरफुल फीचर है जो आपको कौन से भी ऐप को रिसाइजेबल, मूवेबल और मल्टीटास्किंग विंडो में ट्रांसफॉर्म कर देता। floating windows को ऐसा समझे जैसे अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर एक डेस्कटॉप लाइक एक्सपीरियंस। इस जबरदस्त फीचर से आप किसी भी ऐप को एक floating window में बदल सकते हैं जो दूसरे ऐप के ऊपर होवर करता, मतलब आप वीडियो देख सकते, वेब पर ब्राउज कर सकते या दोस्तों के साथ चैट कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग इतना आसान कभी नहीं था। ये फीचर को डिवाइसेस पर ही लिमिटेड है, लेकिन टेंशन न को लियो, मेरे मेथड से आप इसको कौन से भी एंड्रॉइड डिवाइस पर इंस्टॉल कर सकते हैं। floating windows आपकी मल्टीटास्किंग को ऐसा बदल सकता है। इस फीचर का यूज करके आप अपने फेवरेट यूट्यूब वीडियो देखते हुए दोस्तों से चैट कर सकते हैं, वीडियो कॉल के दौरान किसी भी चीज को एक्सेस कर सकते हैं या फिर ब्राउजरिंग करते हुए गेम्स खेल सकते हैं। Possibilities are endless. Floating windows को अपने डिवाइस पर इनेबल करने के लिए आपको रूट एक्सेस होना जरूरी है। टेंशन न को लिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड भी कर देता हूँ अपने डिवाइस को आप कैसे रूट कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको टूल बार का ऑप्शन मिलता है, इस पर जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ से आप ऐप्स को एक्सेस कर सकते हैं, कौन से भी आपको यहाँ पे आप floating window बना सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मैजिक्स अपने डिवाइस में इंस्टॉल करना पड़ता। अपने डिवाइस को रूट करने के लिए Magisk 25.0 का यहाँ पे फाइल है, का फाइल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। सिंपली इस पर टैप करके मैं इसको फ्लैश कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता, थोड़ा सा टाइम लगता है फ्लैश होने के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं फ्लैशिंग प्रोसेस अपना कंप्लीट हो गया। अपने यहाँ पे रिबूट सिस्टम पे टैप कर देंगे। अपना डिवाइस यहाँ पे हो चुका है बूट। जैसा आप ऐप डॉट पे चलेंगे तो यहाँ पे मैजिक्स आपके डिवाइस में इंस्टॉल होता है। सिंपली इस पर टैप करके इसको डाउनलोड कर लेना। मेक श्योर करना है कि आपका इंटरनेट यहाँ पे कनेक्टेड रहना चाहिए। आपको चलना है मैजिक्स पे और आपको यहाँ पे सेटिंग्स का आइकॉन दिखता है, इस पे टैप करो और थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको जाइजिस का ऑप्शन मिलता है, इसको इनेबल कर दो। बैक आ जाओ, यहाँ पे मॉड्यूल वाले सेक्शन पे चलो, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे टैप करो। यहाँ पे आपको LSPosed install करना पड़ता, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सिंपली इस पे टैप करके मैं इसको इंस्टॉल कर लूंगा और मैं अपने डिवाइस को यहाँ पे रिबूट कर लेता हूँ। रिबूट होने के बाद आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पे सीजू को ऐप को इंस्टॉल करना पड़ता, इंस्टॉल कर लेना। और यहाँ पे आपको और एक एपीके फाइल डाउनलोड करना पड़ता है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में गिवन है। यहाँ पे MiFreeForm का एक एपीके फाइल है, सिंपली इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। नोटिफिकेशन पैनल से आप यहाँ पे देख सकते हैं LSPosed loaded का नोटिफिकेशन आता, इस पे आपको टैप करना है। यहाँ पे देख सकते हैं अपना LSPosed activated है और यहाँ पे आपको इस वाले आइकॉन पे टैप करना है। MiFreeForm वाले यहाँ पे इनेबल मॉड्यूल वाला ऑप्शन आपको मिलता है, यहाँ पे इनेबल कर देना। इतना सब कुछ जाने के बाद यहाँ पे आपको सीजो को ऐप को ओपन करना है और यहाँ पे आपको इसको रूट परमिशन को ग्रांट कर देना है, अलाउ कर देंगे अपन। तो हम अपने डिवाइस को यहाँ पे एक बार रिबूट कर लेंगे। रिबूट हो जाने के बाद अपन चलेंगे यहाँ पे MiFreeForm वाले एप्लीकेशन पे, इसको अपन यहाँ पे टिक करके इसको रन कर देंगे। ऐप सेटिंग में आपको चलना है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है आपको और यहाँ पे फ्लोटिंग बटन का ऑप्शन आता है, इसको पहले इनेबल कर लो। यहाँ पे डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स का परमिशन आपको ग्रांट करना पड़ता है, तो इसको अपन ग्रांट कर देंगे। अब यहाँ पे अपन इनेबल करेंगे तो यहाँ पे जैसे टास्क बार अपना जो भी है वो टूल बॉक्स जो भी आ जाता। और अब यहाँ पे आप ऐप्स को floating windows की तरह यूज़ कर सकते हैं। floating windows आपके डिवाइस की प्रोडक्टिविटी और कन्वीनियंस को एक नए लेवल पे लेके चले जाता। चाहे आप एक कैजुअल यूजर हो या मल्टीटास्किंग प्रो, ये फीचर आपके डेली स्मार्टफोन एक्सपीरियंस को बेहतरीन बना देता। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो इसे एक थम्स अप जरूर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको टेक टिप्स और ट्रिक्स से रिलेटेड मजेदार कंटेंट मिलता रहे। तो चलो फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में।